विद्यार्थियों, सुप्रभातम। ऑनलाइन अध्ययनम अष्टमी कक्षा में आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत है। आज हम अध्ययन करेंगे दशमः पाठः नीति नवनीतम। इसके Video में हम अध्ययन करते हैं। पहले पाठ के बारे में कुछ यहाँ दिया गया है हिंदी में, उसे हम पढ़ते हैं। प्रस्तुत पाठ मनुस्मृति के कतिपय श्लोकों का संकलन है जो सदाचार की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ माता पिता तथा गुरुजनों को आदर और सेवा से प्रसन्न करने वाले अभिवादनशील मनुष्य को मिलने वाले लाभ की चर्चा की गई है। इसके अतिरिक्त अतिरिक्त सुख दुख में समान रहना, अंतरात्मा को आनंदित करने वाले कार्य करना, प्रसन्न करने वाले अच्छा इसके अतिरिक्त सुख दुख में समान रहना, अंतरात्मा को आनंदित करने वाले कार्य करना तथा इसके विपरीत कार्यों को त्यागना, सम्यक विचारोपरांत तथा सत्य मार्ग का अनुसरण करते हुए कार्य करना आदि शिष्टाचारों का उल्लेख भी किया गया है। आगे बढ़ते हैं। पहले श्लोक को हम अध्ययन करेंगे। अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धोपसेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशो बलम्। अर्थात अभिवादन करने वाले की, अभिवादनशीलस्य अभिवादन करने वाले की अथवा प्रतिदिन अपने से बड़ों अथवा वृद्धोपसेविनः वृद्धों की सेवा करने वाले की क्या क्या बढ़ती है? आयु विद्या यशः बलम। आयु विद्या यश और बल, ये चार बढ़ते हैं। दूसरे श्लोक की ओर अग्रसर होते हैं। यं माता पितरौ क्लेशं सहेते संभवे नृणां न तस्य निष्कृतिः शक्या कर्तुं वर्षशतैरपि।
माता और पिता जो अपने पुत्रों के लिए दुखों को अथवा कष्टों को सहन करते हैं, उनका प्रतिफल बदला सौ वर्षों के उपकार करने से भी नहीं हो सकता। इसलिए इनका अपमान कभी नहीं करना चाहिए। तीसरे श्लोक में कहता है, तयोर्नित्यं प्रियं कुर्यात् आचार्यस्य च सर्वदा तेष्वेव त्रिषु तुष्टेषु तपः सर्वं समाप्यते। अर्थात तयोः माता पिता की और आचार्यस्य और आचार्य माता पिता और आचार्य इन तीनों की सेवा शुश्रूषा सदैव करनी चाहिए। इनके प्रसन्न रहने से ही सभी प्रकार के तप संपूर्ण हो जाते हैं। आपका सभी मेहनत जो है वो सफल हो जाता है इन तीनों के प्रसन्न रहने से। अग्रिम श्लोक की ओर बढ़ते हैं। सर्वं परवशं दुःखं सर्वमात्मवशं सुखम् एतद्विद्यात् समासेन लक्षणं सुखदुःखयोः। अर्थात दूसरों के अधीन जो कुछ भी है वह सब दुखदायक है और जो कुछ भी अपने अधीन है वह सुखकारक है। ऐसा ही सुख दुख का संक्षिप्त लक्षण करना चाहिए अथवा समझना चाहिए। मतलब क्या है? जितना भी हमें दुख मिलता है वो सब जो कुछ दूसरों के अधीन होता है वो सब दुखदायक होता है और जो कुछ भी अपने अधीन है वह सब सुख कारक होते हैं। ऐसा ही सुख दुख का लक्षण समझना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। यत्कर्म कुर्वतोऽस्य स्यात् परितोषोऽन्तरात्मनः तत्प्रयत्नेन कुर्वीत विपरीतं तु वर्जयेत्। अर्थात जिस किसी कर्म को करने से मनुष्य की आत्मा को संतुष्टि एवं प्रसन्नता का अनुभव हो, उस कर्म को प्रयत्न पूर्वक करें।
जिससे हमें हमारी आत्मा को, अंतरात्मा को, हृदय को प्रसन्नता प्राप्त हो, ऐसे कर्म को हमें करना चाहिए। जिससे संतुष्टि एवं प्रसन्नता न हो, उस कर्म को न करें। तो जिसमें आत्मसंतुष्टि न हो, उस कर्म को नहीं करें। आगे बढ़ते हैं। अंतिम श्लोक है, ये क्या कहता है? दृष्टिपूतं न्यसेत् पादं वस्त्रपूतं जलं पिबेत्। सत्यपूतां वदेद्वाचं मनः पूतं समाचरेत्। मनः पूतं समाचरेत्। अर्थात चलते समय आगे आगे देख करके अपने पैर को रखें। दृष्टिपूतम पादम न्यसेत, पैरों को रखें। सदा वस्त्र से छान कर जल को पीवे, वस्त्रभूतम जलम पिबेत। सबसे सत्यवाणी ही बोले, सत्यपूताम वाचम वदेत, और सत्योपदेश ही किया करें। जो कुछ भी व्यवहार करें वह मनः पूतम, पूतम मतलब पवित्र, वह सब मन की पवित्रता से ही आचरण करे। इस प्रकार से नीति नवनीतम में नवनीत के रूप में, मक्खन के रूप में ये सभी श्लोक आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हुआ। इन सभी श्लोकों में बहुत ही उत्तम बातों को बताया गया है। इनका पालन करना चाहिए और इन्हें हमें बार-बार स्मरण करते रहना चाहिए। अस्तु तर्हि धन्यवादः। सर्वेषां दिनं शुभं मंगलं च भवेत्।